Pension fund regulator and development authority यानी कि PFRDA ने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन से प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉयज के NPS कंट्रीब्यूशन के टैक्स के नियमों को आसान बनाने की गुजारिश की है। PFRDA के प्रमुख दीपक मोहंती ने 5 जनवरी को कहा था कि NPS में प्राइवेट एम्प्लॉयज का कंट्रीब्यूशन ईपीएफ में कंट्रीब्यूशन की 12 फीसदी लिमिट जितनी ही होनी चाहिए। हालाँकि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 1 फरवरी को पेश होने वाले अंतरिम बजट में किसी बड़े ऐलान की संभावना से इनकार किया है। उन्होंने कहा था कि ये वोट ऑन अकाउंट होगा। इसके बावजूद कई जानकारों का मानना है कि वित्त मंत्री अंतरिम बजट में टैक्स के मामलों में कुछ हद तक राहत दे सकती हैं। वित्त मंत्री ने 7 दिसंबर को सीआईआई के कार्यक्रम में कहा था कि बड़े ऐलान के लिए जुलाई के बजट का इंतजार करना होगा, जब लोकसभा चुनाव के बाद नई सरकार अपना पूर्ण बजट पेश करेगी। अभी NPS में कंट्रीब्यूशन के मामले में प्राइवेट एम्प्लॉयज के लिए 10 फीसदी की लिमिट तय है। 10 फीसदी का ये कंट्रीब्यूशन बेसिक सैलरी और महंगाई भत्ता पर आधारित होता है। PFRDA का कहना है कि इसे बढ़ाकर 12 फीसदी करने की जरूरत है। सरकारी एम्प्लॉयज के मामले में ये लिमिट 14 फीसदी का है। PFRDA NPS में कंट्रीब्यूशन पर मिलने वाले टैक्स बेनिफिट को नए टैक्स रिजीम में भी लागू करने की गुजारिश की है। अभी NPS में कंट्रीब्यूशन पर टैक्स बेनिफिट सिर्फ इनकम टैक्स के ओल्ड रिजीम में ही मिलता है। NPS में लोगों की दिलचस्पी पिछले कुछ सालों में बढ़ी है। इसकी वजह यह है कि इसका मैनेजमेंट कॉस्ट कम है और इसे सरकार का सपोर्ट हासिल है। टैक्स बेनिफिट, अट्रैक्टिव रिटर्न और कम मैनेजमेंट खर्च की वजह से ये आपके रिटायरमेंट पोर्टफोलियो में जरूर शामिल होना चाहिए। अभी एक प्राइवेट एम्प्लॉय अपनी सैलरी का 10 फीसदी NPS में कंट्रीब्यूट कर सेक्शन 80 C C D one के तहत टैक्स डिडक्शन क्लेम कर सकता है। सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल के लिए ये लिमिट 20 फीसदी का है। इसका मतलब ये है कि वे अपनी ग्रॉस टोटल इनकम का 20 फीसदी NPS में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, लेकिन ये tax bracket income tax act के सेक्शन 80 सी की डेढ़ लाख रुपए की लिमिट के अंदर ही आता है। केंद्र सरकार के एम्प्लॉयज भी NPS टीयर थ्री यानी कि ऑप्शनल इन्वेस्टमेंट अकाउंट में कंट्रीब्यूशन पर इस सेक्शन के तहत डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। उन्हें तीन साल की लॉक इन की शर्त पूरी करनी होगी। NPS में निवेश पर सेक्शन 80 सी सी डी वन के अलावा सेक्शन 80 सी सी डी वन बी के तहत अतिरिक्त पचास हजार रुपए का डिडक्शन मिलता है। इस तरह दोनों सेक्शन को मिला देने पर आपकी कुल टैक्स सेविंग्स पे दो लाख रुपए तक हो जाती है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि दोनों सेक्शन में मिलने वाला डिडक्शन सिर्फ इनकम टैक्स की ओल्ड रिजीम में ही मिलता है। टैक्स स्पैनर डॉट कॉम के को फाउंडर और सीईओ सुधीर कौशिक ने कहा, मिडिल और हाई इनकम वर्ग में आने वाले लोगों के रिटायरमेंट कॉर्पस बढ़ाने के लिए ये डिडक्शन काफी नहीं है, इसे और बढ़ाने की जरूरत है। NPS का रिटर्न अच्छा है, लेकिन हाई प्रोफेशनल और अपनी औसत उम्र को देखते हुए लोगों को ज्यादा निवेश करना चाहिए। इसके अलावा 80 सी की लिमिट अक्सर दूसरे तरह के निवेश पर खत्म हो जाती है और एम्प्लॉयर्स के लिए सेक्शन 80 सी सी डी टू के तहत NPS ऑफर करना अनिवार्य नहीं है।